मानने राश्रपती श्रीमती द्रौपदी मूर्मूजी का शुभाकमन हो रहाँज़, ब्लूग ब्लूगलेस के इस फैन फेर ध्मिनू के साथ उनका शुभाकमन होगा। मानने राश्रपती महोदया का शुभाकमन, उनके साथ राश्रपती के सचे। राश्रपती के सैन्य सचे, मेजर जेनरल मंजीत सिंगमन राल, सेवा मेरल, तथा राश्रपती के ABC भी उनके साथ हैं। भाया की राश्रपती, श्रीपती धौपती होगों। भाया की राश्रपती के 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 राश् झाल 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 मानिये रास्पति महद्या आपकी अनुमती हो तो समारो प्रारम किया जाए मंत्री श्री नरेंद्र दामो दर्दास मोदी इश्वर की सपत लेता हूं की मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निश्चा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के प्रधान मंत्री के रूप में अपने कर्टव्यों का स्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपा अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और वीधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं मैं नरेंद्र दामुदर्दास मोदी इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के प्रधान मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्न्याथ होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकी प्रधान मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के संप्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा और प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा झाल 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 कर दो कर दो स्री राजनाथ सिंग मैं मैं राजनाथ सिंग इस्वर की चपत लेता हूँ कि मैं विधिद्वारा स्थापिद भारत के संबिर्हान के प्रती तच्ची त्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का त्रद्धा पुर्वत और सुद्ध अंतक्त करण से निर्भन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्रेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विर्ध के अनुसार नियायक करूँगा मैं मैं राजनाथ सिंग इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संगह के मंत्री के रूप में मेरे विशार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यांत होगा उसे किसी व्यक्ते या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के स्तम्यक्त निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा औप्रत्यक्ष रूप से संतूशित या प्रगट नहीं करूँगा श्री अमिट शार मैं मैं अमिट अनिल चंद्रशा इस्वर की सपत लेता हूँ की मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विदान के प्रती सत्ची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षून रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्दापुर्वक और सुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराद या द्वेश्ट के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विदान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं अमीत अनिल चंद्रशा इस्वर की सपट लेता हूँ कि जो विशए संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वार मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के संव्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्सित न हो मैं प्रत्यक्स अथ्वा अप्रत्यक्स रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा श्री नितिन जैराम गटकरी मैं नितिन जैराम गटकरी इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्तापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची शर्दा और निश्टार कुंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन्य रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पुर्वक और शुद्धन तक करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपा अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार मैं करूंगा मैं इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे द्यात होगा उसे किसी वेक्ती या वेक्तियों को तब के सिवा जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करता हुए कोई सम्मेक मिर्वहन के लिए ऐसा करना अपिर्शित हो मैं प्रत्यक्षा त्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा स्री जगत प्रकाश नडड़ा मैं मैं जगत प्रकाश नड़ा इश्वर की शपत लेता हो की मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटा अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद अंताकरण से निर्वाहन करूंगा तता मैं भै या पक्षपाथ अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विदी के अनुसार न्याय करूंगा मैं मैं जगत प्रकाश नडड़ा ईशुर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तिओं को तब के सिवाए जब कि एक ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयत निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा प्रकट या प्रकट फर्लप गॉड़्यान श्रीघ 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 हएं चाहन मैं सिवराज सिंग चौहान इस वर की सपत लेता हूं कि मैं विधिद्वारा इस्थापित भारत के संविधान के पृति सची स्रिद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की पृता और अखंडता अच्छुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का स्रिद्धा पूर्वक और सुद्ध अंता करण से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भय या पच्छपात अनुराग या दुएस के बिना सभी प्रिकार के लोगों के पृति संविधान और विधी के अंसार नियाए करूंगा मैं सिवराज सिंग चोहन इसवर की सपत लेता हूँ कि जो विसे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अधवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कटवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छ थो मैं अथवा अप्रतेख रूप से संसूचित या प्रिकठ नहीं करूंगा झाल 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 वैंडू को कैसे अबाल, जाति रिष्य कर लग जाम पेड़ोगी को बिल्ग कर ने मांध कर दोम कहा रिखि़ और मां रोल. मैं अजा प्रस्ज सां भोगान की रीति बेस कि अनिस्टर ब्चेश अनिसरो के लिए क्षशव बिल्गोगी हैं. प्रप्रड्रेमीन ड्बनिवीन बríसessäिस्ट पन्हो正аменी ओंसूरतको । पत्वजय को क्षाय फिर प्रजब्सनि र मुश्य ह। प्रड जाते है कि अकि मेड़ पिलOS एकτα्म यॉबिति कट अधस्य केच्षण आफ्ट Shield रिशन से सानल Dr. Subramanyam Jayashankar I, Subramanyam Jayashankar, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established and I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Subramanyam Jayashankar, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister. Thank you. Shri Manohar Lal Shri Manohar Lal इश्वर की शबत लेता हूँ कि विदी द्वारा स्थापेट भारत के सविधान के प्रती सच्ची, श्रधा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा. मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शर्धा पूर्वक और शुद्ध अंत्रक्रण से निर्वहन करूंगा. तथा मैं भै या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, समिधान और विधी के अनुशार नियाय करूंगा. मैं मनोहरलाल इश्वर की शप्त लेता हूँ, कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए, जबके ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा और प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा. यह जोगि ध olduğu के सिवाए जाने करना अपेक्षित हो मैं धर्मेंद्र प्रधान इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधीद्वारस तापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची सुर्धा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्यून रखूंगा मैं संग की मंत्री के रूप में अपने करतिवों का सुधा पूर्भक और सुध्ध अंतकर्ण से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भए या पक्षय पाग अनुराग या दिश के बिना सभी प्रकार की लोगों के प्रती संबिधान और विधी के अनुसार नय करूंगा मैं धर्मिंदर प्रधान इश्वर की सपद लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री की रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे ग्यांत होगा उससे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाय जबकी ऐसा मंत्री की रूप में अपने करतेवों क सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिकित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा और प्रत्यक्ष रूप में संसुची या प्रकट नहीं करूंगा श्रीजिटनराम मानझी मैं जीत्तन रावमान जी सत्त निष्टा से प्रति ज्यान करता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संभिधान के प्रति सची सर्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड ताक सुन रखूँगा मैं संभ के मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का सर्धा पुर्वक और सुध्य अंता करन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्सवात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संभिधान और बिधी के अनुशाद नियाय करूँगा मैं जीतन राम मांजी सतनिस्टा से प्रतिग्यान करता हूँ कि जो भी से संभ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं पर्टक्ष अथवा पर्टक्ष रूप में संसुचित या परगट नहीं करूंगा झाल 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 शुरी राजीव रंजन सेंग मैं राजीव रंजन सेंग और फ्लालन सिंग सत्य निष्ठा से प्रति ज्यान करता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सर्धा पुरुवक और सुद्ध अंता करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रतिश संविधान और बिधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं राजी वरंजन सिंग और फ्ललन सिंग सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रतेक्ष अथवा और प्रतेक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा क्रोंगा I, Sarwaananda Shanahwal, do swear in the name of God that I will bear true fate and allegiance to the constitution of India, as by laws tablighed, that I will uphold the sovereignty प्रच्सक्रां पह्याइ ओ करेंधे घर्दी डिल्याए लुटिटेश् गाटता प्रच्ड गार धिंदी प्रच्राब में विड़ान्था ओ दिए घरता झाली इंडिक्निुट खन्यटोर् तो से अंपिए लिगाई और देधीशिति प्रच्छिटिए और इंट्ग और पोस् to any persons or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. . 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 मैं डाक्टर विरेंद्र कुमार इस्वर की सफ़त लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के शंविदान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का स्रद्धा पूर्बक और सुद्ध अंताह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भाई या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविदान और विदी के अनुसार नियाए करूँगा मैं डाक्टर विरेंद्र कुमार इसवर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्टी या व्यक्टियों को तब के सिवाए जब कि ऐशे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षत हो मैं प्रतेक्ष अत्वा अप्रतेक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा फ्रीक इंजरप्पू रमोहन नायदू आप आप जालोड एपक प्रुटिटा इस वैजर्ण आप आप जाप नेक्ट आपव एंगर्य की जार्टी सब आप्निक्टीज कि अपनी इस प्रुटाह जिए अजिए अट इस ब्रुटाइट टीन इस अपनी लिए पी आप एट कि अए ख़गोंे तेग्टेश धूलाज and the law without fear of favor, affection or ill will. I, Kinjirapur Ram Mohun Naidu, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. Thank you. Sri Prahlad Joshi I, Rulhad Vengtej Joshi, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the union, and I will do right to all manner of the people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Rulhad Vengtej Joshi, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for union except may be required for the due discharge of my duties as such minister. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. मैं जुएलो राम इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची स्रधा और विष्टा रखूँगा मैं भारत के प्रोहता और अखण्यता अख्षुन रखूँगा मैं संग के बंत्री के रुप में आपने कर्तव्यो का स्रधा पुर्वक और सुध्ध अंतकरण से निर्बाहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपाद अन्वराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अमसार न्याय करूँगा मैं जुएलोराम इस्वर्वक की सपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्हांत होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक तब कि सिवाए जबकि ऐसा मंत्री के रूप में आपने कर्तव्यों का सम्नौक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपिखित हो मैं प्रतिक्ष अथवा और प्रतिक्ष रूप से संचुचित यहाँ प्रकट नहीं करूँगा और मैं प्रतिक्ष रादस्न संचुचित यहाँ ओल से संचुचित यहाँ नहीं जूबकि तब किस दो विए जज। कर दो झाल खो झाल झाल श्री गिरी राज सेंग मैं गिरी राज सेंग इस्वर की सबत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के शम्रिधान के परती सची सद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की परगुता और अखंडता अच्छुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सर्धा पुर्वक और सुध अंतर करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपा अनुराग या दोएश के बिना सभी परकार के लोगों के परती शम्विधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं गिरीराज सिंग इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय शंग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना आप एच्छित हो मैं परतक्ष अत्वा वह परतक्ष रूप में संसुचित या परकट नहीं करूंगा श्री अश्वनी वैष्णव मैं अश्वनी वैष्णव ईश्वर की शबत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापे भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची श्रद्दा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षण रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्दा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं अश्विनी वैश्णव ईश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा प्रकशी व्यक्ति द्यूब नहीं च्रॉब नहीं कराथ संद दो फिए भागी होः तेक्षित्य करूंगर्ण के सिवाए याद्धिन स्री युट्यरदीत म. सिंदिया मैं जोतिरादित्य मादवराव संदिय इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची शद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्धा पूर्वक और शुद अंतकरण से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं जोतिरादित्या माधवराउ सिंद्या ईश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से सनसूचित या प्रकट नहीं करूंगा श्री भुपेंद्र यादव मैं भुपेंद्र यादव इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंड का अक्षण रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंत्यकरण से निर्वहन करूंगा तता मैं भय या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं भुपेंडर यादव इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्याथ होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तब तक के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्वे के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा आप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करोगा फ्री गजेंद्र सिंग सेखावत मैं गजेंद्र सिंग सेखावत इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदिद्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची नित्शद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखड़ता अक्षण रखूँगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का शद्धा पूर्वक और शद्ध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तता मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रतिस सम्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं गजे इंद्र सिंग शेखावत इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशह संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वेन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा स्रीमती अन्नपूर्णा देवी मैं अन्नपूर्णा देवी इश्वर की सपत लेती हूँ कि मैं विदी दुआरा स्थापित भारत के सम्यदान के प्रती सची स्रद्धा और निस्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तेव्यों का सद्धा पूर्वक और सुद्ध अन्तकरन से निरवहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात, अनुराग या दुएस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति, शंविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगी मैं अनपूर्णा देवी इश्वर की सपत लेती हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को, तब के सिवाए जबकि मेरे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यो के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुची या प्रकट नहीं करूंगी श्री किरेन रिजिजू मैं किरेन रिजिजू इश्वर की शपट लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थाफित भारत के संभीदान के प्रती सची श्रिद्दा और निष्ठा रखोंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अक्छूर रखोंगा मैं संभीदान और विधी के अनुसार नियाई करूंगा मैं किरंडी जेजू इश्वर की शपट लेता हूँ कि जो विशए संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार में लाया जाएगा अथवा मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाई जबके ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकत नहीं करूँगा श्री हर्दीप सिंग पूरी I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. क्राइग क्राओ क्राइण क्राओ ufen डॉक्टर मन्सुक मांडविया मैं डॉक्टर मन्सुक मांडविया इश्वर की शपद लेता हूँ की मैं विधिद्वारा स्थापित भारत की सम्विधान के प्रती सची सद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षोन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का सद्दा पुर्वक और शुद्द अंतकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाई या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करूंगा मैं डॉक्टर मंसुख मांडविया इश्वार की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपन तक्ष रूप में संसू चित या प्रगट नहीं करूंगा स्री जी किशन रेड़ी मैं गंगापुरम किशन रेड़ी इश्वर की श्पत लेता हूँ कि मैं विदिद्वारा स्तापित भारत के संविदान के प्रती सच्छी श्रद्धा और निष्छा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अकंड़ता अक्षुन रखूंगा मैं संग्य के मंत्र के रूप में अपने करतवियं का श्रध्धा पुर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वान करूंगा थता मैं भय या पक्षपात अनुराद या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविदान और विदि के अनसार न्याय करूंगा मैं गंगापुरं किशन रेड़ी ईश्वर की शपत लेता हूं कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अत्वा मुझे घ्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों के तब के सिवाए जबकि आईसी मंत्री के रूप में अपने निर्वयन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा शुरी चिराग पास्वान मैं चिराग पास्वान इश्वर की शपद लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापत भारत के सम्विधान के प्रती सची श्रद्धा और निश्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षण रखूँगा मैं संके मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वत और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूँगा तदह मैं भे या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं शिराग पासवान इश्वर की शबद लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अध्वा मुझे ग्याद होगा उसे किसी वेक्ती या वेक्तियों को तब के शिरवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के समयत निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अध्वा आप्रत्यक्ष रूप से संसुचत या प्रकट नहीं करूँगा श्री सी अर पातिल मैं सी अर पातिल मैं इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदीद्वारा स्थापित भारत के सवीदान के पती सच्ची सद्दा और निष्टा रखूँगा मैं बारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतोयों का सद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वन करूंगा तब या पक्षबात अनुराग या द्रेश के बिना सभी प्रकार के मुर्व लोगों के प्रति सभीदान और विधी के अनुसार नियाई करूंगा मैं सियर पाडेल इश्वर की सब्बत लेता हूँ कि जो विशेय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाय गा अत्वा मुझे नात होगा उसे किसी व्यक्टि या व्यक्टियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टों के समयक न पत्यक्रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा. राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार, राओ इंदर्जीट सेंग. I, Inderjit Singh, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a member of the State of Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Inderjit Singh, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Thank you very much. डॉक्टर जितेंद्र सेंग मैं मैं डॉक्टर जितेंद्र सेंग इश्वर की शपत लेता हू कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची शद्धा और निश्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अकड़ता अक्षुन रखूँगा मैं संग के रज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंधा करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब के ऐसे रज्वंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संस्यूचित या प्रकट नहीं करूँगा स्री अर्जुन राम मेगवाल मैं अर्जुन राम मेगवाल इस पर की सफ़त लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची सर्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंड़ता अक्षुन रखूँगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सुर्दा पूर्वग और सुद्ध अंते करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्सपाथ अनुराग या द्वेश के बिना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाई करूँगा मैं मैं अरजुन राम लेगवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशैसंग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वक्ती या वक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने करतिवें के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्सित हो मैं परत्यक्स अत्वा अपरत्यक्स रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा स्री प्रताब राव गनपत राव जाधव मैं प्रताब राव गनपत राव जाधव इश्वर की शपत लेता हूं की मैं विधी दोरा स्तापीद भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्दा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन्य रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने करतोयों का श्रद्दा प्रुवक और शुद्द अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं प्रताप्राव गनपत्राव जाधव इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशेशंग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएंगा अत्वा मुझे द्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतों के सम्यक नियर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा स्रीजयंत चाधरी अ जैन चाधरी do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear of favor, affection or ill will. I, Jain Chaudhry, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Thank you, Jain Chaudhry. Thank you, Jain Chaudhry. Raja Mantri Sri Jitin Prasad मैं जितिन प्रसाद इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विदान के प्रती शची श्रद्धा और निश्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखुंटा अच्छुन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्धा पूर्वत और शुद्ध अंद्धकरण से निर्वन करूंगा तता मैं भै या पक्षपात अनुराग या दुएश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विदान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं जितन प्रसाद ईश्वर की शपत लेता हूं की जो विशेश संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवा जबकि ऐसा राजमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना उपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संचुतित या प्रकट नहीं करूंगा स्री श्रीपाद येशो नाइग मैं स्रीपाद येशो नाइग इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदीद्वार अस्तापित भारत के सभीदान के ब्रती सची श्रद्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़त आक्षूंट रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तेयों का शद्दा पुर्वत और शुद्द अंतकर्ण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विदी के अनुसार न्याई करूंगा मैं, मैं स्रीपाद्यसोनाइक इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतवों के सम्मेक निर्वन के लिए ऐसा करना प्यक्षित हो, मैं प्रत्वा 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 रूप से संसुचित या प्रगट नहीं कर 法定人數不足 श्री पंकज चौधरी मैं मैं पंकज चौधरी इस वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वाराज तापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रवता और खंटा अच्चोड रखूँगा मैं संग्य के राजमंत्री के रूप में अपने करवतों का सद्धा पूर्वक और सुद अंतख करण से निर्वान करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्धान और विधी के अनुशार नयाय करूँगा मैं पंकत चोद्री इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहसंग्य के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने अपरतच चुरूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा श्री कृष्ण पाल मैं कृष्ण पाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थाकित भारत के सिर्धान के पिरती सच्ची सिर्दा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्टव्यों का सर्दा पूर्वत और सुद अंतकरण से निर्वेहन करूंगा तदह मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी परकार के लोगों के पिरती सविधान और विधी के नुसार न्याय करूंगा मैं चिर्शनपाल इस वर की सपत लेता हूँ कि जो विशे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवा जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने कर्टव्यों के समयक निर्वेन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं पर्तेक्ष रूप से संसुचित या परकट नहीं करूँगा. स्री रामदास अथावले. मैं रामदास अथावले सत्य निष्टा से प्रदिद्या कर्दा हूँ की, मैं विदीद्वारास तापीद भारत के सविधान के प्रदी, सची स्रद्धा और निष्टा रुखूंगा. मैं भारत की प्रभूता और अकंड़ता अक्षुन रखूंगा. मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तोयों का स्रद्धा पूर्वों का और शुद्ध अंतकरन से निर्वहन करूंगा. सता में भाई या पक्षपा अनुराग या अध्वेश के बीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सवीधान और विदी के अनुसार में करूंगा. मैं, मैं रामदा सठोले सक्के निष्टा से प्रतीद्या करता हूँ कि, जो उसे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथुआ मुझे नियात होगा. उसे की विक्तिया विक्तियों को सब की सिवाएँ अब की आइसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्टविवन के सम्यक निर्वन के लिए आइसा करना फिक्षित हो, मैं प्रक्तेक शात्वाप्रक्तेक रूप से समसुचीद या प्रकट नहीं करूंगा. स्री रामनात थाकुर मैं रामनात थाकुर इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थाफित भारत के समध्यान के परती सच्ची सर्धा और निस्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तबू का सर्धा प्रवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दोईस के विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और वीधी के अंस्वार नाय करूंगा मैं रामना ठाकूर इस्वा की सपत लेता हूँ कि जो भी से संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी भी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रतक्ष अथवा और प्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकत नहीं करूंगा श्री निद्यानन राइ मैं निद्यानन राइ इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा अस्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की पभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग की राजमंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सर्धा पुरवक और सुध अंताकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना किसी प्रकार के लोगों के सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और दिधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं नित्यानंद्राए इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राजमंत्री के रूप में मिरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्ती या बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतब्यों के समयक निरवहन के लिए ऐसा करना अपिछित हो मैं परत्यक्ष अथवा और परत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा कर दो स्रीमती अनुप्रिया पटेल मैं अनुप्रिया पटेल सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि मैं विधी द्वारास्थापित भारक के संविधान के प्रति सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारक की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगी मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रधा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूँगी तथा मैं भे या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करूँगी मैं अनुप्रिया पटेल सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगे श्रीवी सोमन्ना I I wish vos मन्ना do swear in the name of God that I will dear true faith and allegiance to the Constitution of India as by Lord established that I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will be faithful and consistently discharge my duty as a Minister of State for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear and favor, affection in our ill will. I, V. Swamana, do spare in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any manner which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Thank you. दोक्टर चंदरशेखर पेमा सानी I, Dr. Bemasoni Chandrasekhar, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity अढ़ मोग जूरू इखुर्षट आफ रसील से एंसलेंजेश्ट को लूर। ढ़ य्यार सपर्ड नश्यकूम गाल लूव फिपकॉनानि अखुर्ह परph ihr जाकूं सोनus रह स Étatsनलें. I, Dr. Pemasoni Chandrasekhar, do solemnly affirm that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Professor S.P. Singh Bagheel. I, Professor S.P. Singh Bagheel, I, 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 स्रद्धा और निश्टा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षण रखूंगा. मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वग और सुध्य अंताकरन से निर्वहन करूँगा. तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अंसार नियाई करूँगा मैं प्रोफेसर एस्पी सिंग बगेर इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्य मंत्री के कर दो कि लिएर लुणा के रूप मुझे लाएए़ लागा जाए़ लुणा थाले कि विए लिए लुणा थाले कि रुणा थाले कि लुणा प्रणाव जगए़ सूस्री शोबा करनलाजे मैं शोबा करनलाजे ईश्वर की शपत लेती हूंकि मैं विदी ध्वारस थापित भारत के सविदान के प्रती सची, शद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत के प्रभुता और अकंडत का अक्षन रखूंगी मैं संग का राज्य का मंत्री के रूप में अपने कर्थव्यों का शद्धा पूरक और शुद्धा अंतकरन से निर्वान करूंगी तता मैं भाय और या पक्षपत अनुराग या धेश के बिना सभी प्रखार के लोगों की प्रती सविधान और विदी के अनुसार नियाई करूंगी मैं मैं शौबा करमलाजे इश्वर की शपत लेती हूं की जो विशै संद के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्ञाथ होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाई जबकि मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सम्यक निर्वान के लिए ऐसे करना अप्यक्षित हो में अप्रत्यक्ष रूप से संसुजीत या प्रकट नहीं करूंगी श्रीकिर्टी वर्धन सेंग मैं कीर्टी वर्धन सेंग ईश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं वेद्य द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सची शद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अकंड़ता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तमियों का सद्धा पूर्वत और शुद्ध अंतर करन से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विद्ध के अनुसार नयाय करूंगा मैं कीर्थी वर्धन सिंग इश्वर्ड की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग कर्ण के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्त या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजबंती के रूप में अपने कर्वंत्यों के समया निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं अप्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुतित या प्रकट नहीं करुगा. श्री बी एल वर्मा. मैं बी एल वर्मा इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्तापित भारत के संविधान की प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखुआ. मैं भारत की प्रवता और अखंडता अक्षुन रखुआ. मैं संविधान के राजी मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों का श्रदा पुरुवत और सुध्ध अंताकरण से निर्वान करुआ. तथा में भे या प्रक्षपाद अनुराग अद्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों की प्रती संविधान और विदी के अनुसार नियाए करूआ. मैं बियल वर्मा इस और की सफ़त लेता हूँ कि जो बिसे संगा के राजी मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबके ऐसे राजी मंतरी के रूप में अपने कर्तब श्री शांतनू ठाकुर I, Sri Santanu Dhakur, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duty as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Shantanu Thakur, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as a such Minister of State. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. स्रीज सुरेश गोपी I, Suresh Dupi, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Suresh Dupi, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister of State. Congratulias. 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 अच्री लं मुरूगन अच्री ल मुरूगन युद्ट रवलाओ युद आको सब्साटत्ता तूए झाल I will will bear to faith in allegiance to the daftum of India, as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and consistently discharge my duties as a minister of state for the union, and that I will do right to the all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Dr. L. Murugan, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as a Minister of State. स्री अजय टम्टा मैं अजय टम्टा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्तापिद भारत के समिधान के प्रती सच्ची सरदा और निस्का रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखुंडता अक्सुन लखूंगा. मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने करतबियों का सरदा पुरुवग सुद्ध अंतरकरण से निर्वहन करूंगा. तथा मैं भै या पक्सपात अनुराग या देश के बिना सभी परकार के लोगो नियायत करूंगा. मैं अजय टम्टा इस स्वर की सपत लेता हूं कि जो विशे संग्यके राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबके ऐसे राज्य मंत्री की रूप में अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अफेक्सी तो मैं परत्यक्स अथ्वा अपरत्यक्स रूप से संसुचित या परकट नहीं करूंगा. श्री बंदी संजे कुमार मैं बंदी संजे कुमार ईश्वर की शिपत लेता हूं कि मैं विदिद्वारस तापित भारत के संविधान के प्रती सच्छी सद्धा और निष्टा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अकनता अक्षुन रखूंगा. मैं संग के राज्ज मंत्री के रूप में अपने कतव योंका सद्धापुर्वक और शद्ध अंतक करने से निर्वान करूंगा. तदा मैं बै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रगार के लोगों के पती संविदान और विद्धी के अंसार न्याय करूंगा मैं बंडी संजे कुमार इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशाई संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों के सम्यक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से समसोचित या प्रकत नहीं करूंगा स्री कमलेश पास्वान मैं मैं कमलेश पास्वान इस वर की सपत लेता हूं की मैं विदी दुआरा इस्ताफित भारत के समिधान के पती सची सद्धा और निस्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडिता अच्छूर रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सद्धा पुर्वा को सुद्ध अंता करण से निर्वन करूंगा था मैं भैत था पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिदान और विदी के अनुसाथ निया करूंगा मैं कमलेश पासवान इस वर की सपत लेता हूं कि जो विसाय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वैक्ति या वैक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्वैक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षी थो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संचुतित या टकट नहीं करूंगा श्री भागिरत चौदरी मैं भागिरत चौदरी इस्वर की सपत लेता हूं की मैं विधीद वाराज तापित भारत के सुईधान के प्रती सच्ची सर्दा और निश्चा रखोंगा मैं भारत की परभूता और खंडता अक्षुन रखोंगा मैं संग के राजिय मंत्री के रूप में अपने कर्तियों का सर्दा पुर्वक और सुद्ध अंतर करन से निर्वन करूंगा सता मैं भे या पक्षपाग अनुराग या द्वेश के बिना सभी परकार के लोगों के प्रती सविधान और विदी के अनुसार नियाई करूंगा मैं भागिरत चोधरी इस तोर की सपत लेता हूँ कि जो विशे संग के राजिय मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा तो मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजिय मंत्री के रूप में अपने कर्टियों के सम्यक्स निर्वन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं पर्तियक्स रूप से संसुचित या परकड नहीं करूंगा श्री शतीश चंद्र दोबे मैं सतीश चंद्र दोबे इस्वर का सपत लेता हूं कि मैं विधीद द्वारा अस्थाफित भारत के सम्मिधान के परती सच्ची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्छोन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्थब्यों का सर्धा प्रुबक्ष शुद्ध अंतह क्रण से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दुवेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के परती सम्मिधान और विधी के अंसार न्याय करूंगा मैं सतीश चंद्रदुवे इस्वर का सफ़त लेता हूँ कि जो विशाय संग के राजमंत्री के रूप में मेरे बिचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसके उसे किसी बैक्ति या बैक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतब्यों का शम्यंक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं परतक्ष अथ्वा अपरतक्ष रूप में संसूचित या परकट नहीं करूँगा अग्वाहाओ रुप टुप हो या कषग याओ, शुप हो क्या एवाओ, रूप बेख एवाओ, वाओ, रूप प्रॉप, या हो स्री संजय सेट मैं संजय सेट इश्वर की सपद लेता हूँ कि मैं वीधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान की पती सची सद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता को अर्थन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सद्धा पूर्वक और सुध अंतकरण से निर्वन करूंगा तथा मैं भाय या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं संजसेट इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राजमंत्री की रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री की रूप में अपने कर्तब्यो लिए ऐसा करना पेचित हो मैं प्रतच अथ्वा अप्रतच रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चैनल से स्राथ क्यू शुण या वुब नहीं दो अवी नहीं प्रकट छास्ट भाइन प्रकट युश्या थाईन आई I, Ramneet Singh, bid to do swear in the name of God that I will bear true faith and alliance to the constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and discharge my duties as a minister of state for the union and that I will do right to all manner of people. I, Ramneet Singh, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister of state for the union effect as may be required for the due discharge of my duties as such minister of state. Thank you. Thank you. Thank you. स्री दुर्गादाज उईके मैं दुर्गादास हुई के इश्वर की सफथ लेता हूँ कि मैं विधिद्वारा इस्थापीत भारत के संविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्था रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं शंग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और शुद्ध अंतह करन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं दुर्गादास उई के इस्वर की सफथ लेता हूँ कि जो विशए शंग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अध्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वेक्टी या वेक्टीयों को तब कि सिवाए जब कि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हों मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा अजय दिएएँ चांप। स्रीमती रक्षा निखिल खड़ से मैं रक्षा निखिल खड़ से इश्व की शपद लेती हूगी मैं विदी द्वारा स्तापित बारत के सवीदान के प्रती सची श्रद्दा और निश्टा रोखुगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखुगी मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने करतेवक का श्रद्दा पुर्वक और शुद्द अंतकरन से निर्भा करूगी तथा में भाय या पक्षपाद अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवीदान और विदी के अनुस्वार नय करूगी मैं रक्षा निकिल खड से इश्वा की शपद लेती हूगी जो विशे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अथवा मुझे नियात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तबके सिवाए जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने करतेवे के समय निर्वा के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रतिक्ष अथवा प्रतिक्ष रूप से समसुचित या प्रकट नहीं करूगी Shri Sukanta Majumdar I, Sukanta Majumdar, do say in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India. as by law established, that I will afford the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Sukanta Majumdar, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. I, Sukanta Majumdar, do not have a government requirement. झाल झाल श्रीमती सावित्री ठाकूर मैं सावित्री ठाकूर इस्वर की सपत लेती हूँ की मैं विदी दिवारा इस्तापित भारत के सविदान के परती सच्ची सद्दा निष्टा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अकंता अक्षुन रखूंगी मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में करतवयों का सद्दा पुर्वप अंतकरण से धिर्भन करूंगी तथा मैं भाई या पक्चपात के अनुरव देश या विना स्रकार के लोगों के प्रती सविदान इदी के अनुसार म्याय करूंगी मैं मैं शावित्री ठाकूर इसवर की सपत लेती हूँ की जो इसे संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे याद होगा उसे किसी वेक्ती या वेक्तियों को तब के सिवाई जब ऐसे राज्यमंत्री के रूप में मैं अपने कर्तबे का समीक निर्भन के लिए ऐसे अफेट्शीत को मैं प्रतेक अत्वा आप प्रतेक रूप से समचीत या प्रकट हूंगी कर दो श्री तोखन साहू मैं तोखन साहू इस्वर की सबत लेता हूँ की मैं विधी दवरा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्छूड रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुद्ध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रगार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं तो खंसा हू इस वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत् вам मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि एसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वान के लिए एसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगाट नहीं करूंगा श्री राज भूशन चादरी मैं डॉक्टर राज भूशन चादरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अच्छून रखूंगा मैं संग के राज मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों का सरधा प्रुबक और सुद्ध अंतह करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के परती संविधान और बिधी के अनुशार नियाई करूंगा मैं मैं डॉक्टर राजभूशन चौधरी इस स्वर की सपस लेता हूँ कि जो भी से संग के राज मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बैक्ती या बैक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपैक्षित हो मैं परत्यक्ष अथवा और परत्यक्ष रूप से संसूचित या परकट नहीं करूँगा स्री भूपती राजू स्री निवास वर्मा मैं बोपित राजु स्री निवास वर्मा एश्वर की श्यप्त लाता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्तापित बारत के संविधान के प्रती सची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं बारत की प्रभुता और अकंडता अक्षिन रखूंगा मैं सांग के राजमेंद्र के रूप में अपने कात्वियं का शद्दा परवक और सुद्ध अंथकरन से निरहन करूंगा तदा मैं बाई या पक्षपात अनुरोग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विदी के अनुसार ज्याय करूंगा मैं बोप्तराज सीनवास वर्मा एश्वर की शपत लाता हूँ कि जो विशेई सांग के राजमेंद्र के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जायेगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे राजमेंद्र के रूप में अपने कर्कोवें के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्षा अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से समसुचित या प्रकट नहीं करूँगा स्रीहर्श मलहत्रा मैं हर्श मलोत्रा इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची श्रद्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वत और शुद्ध अन्ताकरण से निर्वान करूँगा तता मैं भै और पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं हर्ष मलोत्रा इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में, अपने कर्तव्यों के सम्यक, निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा स्रीमती नीमुबेन जैनती भाई मामरिया मैं नीमुबेन बाबणिया इश्वर की सपत लेती हूँ कि मैं विदीद्वारा स्थापीद भारत के सविदान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षून रखूंगी मैं संके राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तग्यों का स्रद्धा पुर्वग और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भाई या प्रक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविदान और विदी के अनुसार न्याई करूंगी मैं निमूबेन बाबनिया इश्वार की सपत लेती हूं की जो विशाई संके राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जायेगा अत्वा मुझे गनात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की एसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए एसा करना अपेक्सित हो मैं प्रत्येक्स रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगी व्यक्ति ऑंप झाल याल रूप से संसुचित हैं क्या मैं प्रत्येक्सित हैं स्री मुर्ली धर मोहोल मैं मुर्ली धर मोहोल इश्वर की शपत लेता हो की मैं विधित और स्तापित भारत के समीदान के प्रती सच्ची श्रदा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने करतों में का श्रद्दा पुर्वक और शुद्दांत करण से निर्वन करूंगा तथा मैं भर या पक्षपात अनुराग या दिवेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समीधान और विदी के अनुसार नयाई करूंगा मैं मुर्लीदर महोर इश्वर की शपत लेता हूँ की जो विशे संगर राज्य के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे न्यात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतों के सम्मियक निरुभन के लि Lust के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्थिक्ष अथ्वा अप्रत्थिक्ष रूप से संसूची या प्रकट नहीं करूंगा कर घ्रत्थिक्ष रूए था इंद फ्रीक्ष रिष्व। रू़ इस यर दीर आव ओर ऑफिर खर्व अजिये विर्ट्टास टुर्ट्ट अविर्टों इडिंची अशुशन अविर्ट्ट सॉचा आव एंद ए इन स्वासट्टिस या आव इन स्वा वे लो इस बें आव तर and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill-will. I, George Kudian, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be, required for the due discharge of my duties as such, Minister of State. I, Povitra Margherita, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill-will. I, Povitra Margherita, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister of State. Thank you, Povitra Margherita. Thank you, Povitra Margherita. Thank you. Phwitra Margherita. प्ताव को औरेज्ड नच्छन आफम कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो प्रदान मंत्री श्री नारेंड्र मोदी के हाथ और उनके मंत्री परिशत के सही होगी इस समे़ गृफ फोतो के लिए An important part of the Earth's taking ceremony is the photo op with the president and the prime minister and the vice president the newly elected council of ministers is a prudent mix of youth and experience ओग शबठ ग्रहन समारो के बात नया भारत नई आशा नई आकांग्शा और उमीदों के साथ नई पारी के लिए पूर्ण रूप से तयार है असल में ये अंतने ही शुरुआत है भविशिके लक्षों के साथ प्रधानमंत्री मोदीजी के नेत्रतों में भारत विकसित भारत 2047 के लक्षों को सरलता से त्वासियों की आज यही कामना है इस समय राश्रोपती प्रधानमंत्री और उपर राश्रोपती इस भव समारोह के लगभग लगभग समापन की तरफ अग्रसर ये समारोह और जैसे की नए भारत का जिक्र है वाकई में ये नया भारत है जहां जोश भी है आगे बढ़ने का जजबा भी नया भारत जो सुरक्षित, सम्रिध, शक्तिशाली है और जिसका आधूनिक विज्ञान के साथ तकनीकी कुषेतर में दबदबा भी है ये नया भारत है जहां जन के मन की भावनाओं का ध्यान रखते हुए उन्हें खुशाल, उन्नत और प्रगतीशील बनान These visuals will go down in memory lane as a testament to this significant turning point in our nation's history. As the proceedings draw to a close, the fore court of Rashtrapati Bhagavan stands illuminated. A testament to the enduring power of democracy and the collective will of the people. The ceremony is about to conclude, but the journey ahead is one of promise and potential. हमारे विदेश महमान हमारे पड़ुसी देशों के राश्टा थियक्ष और शास्ना थियक्ष और हिंद माहसागर क्षित्र के देशों के राजमेता इस समय मंच पर और ये वो यादगार तस्वीरें हैं जो आने वाली पीड़ियां याद रखेंगी एतिहासिक पल एतिहास में दर्ज कोटा हुआ एतिहास में दर्ज कोटा हुआ एतिहास में दर्ज कुटा हुआ एतिहास में दर्ज कुटा हुआ Heads of State who have come specially to witness the historic moment of Prime Minister Narendra Modi's third consecutive term in office a wonderful photo op the President of Sri Lanka His Excellency Ranil Vikramasinghe President of Maldives His Excellency Dr. Mohamed Muitzu the Vice President of Seychelles His Excellency Ahmed Afif the Prime Minister of Bangladesh Her Excellency Sheikh Hasina the Prime Minister of Mauritius His Excellency Pravin Kumar Jagma the Prime Minister of Nepal His Excellency Pushpa Kamal Dahil Prachand and the Prime Minister of Bhutan His Excellency Sharing Topke और इनके साथ हमारे देश की राष्ट्रपती हमारे देश के उपराष्ट्रपती और देश के पधानंत्री आज पिसमारों के पश्चाद इन महमानों के लिए राष्ट्रपती भवन में बहुत देश के लिए भोज का आयोजन किया गया है और रस्थान कर रहे हैं यहां से इन महमान राष्ट्रपती भवन के भीतर आज के इस विशेश अवसर पर इनका आगमन नई सरकार का गठन और यह एतिहासिक पल और अब सभी गंड माने वेकते राष्ट्रपती भवन की यह शानदार एक तिस सीरियां और इनके सामने यह टसकन पिलर्ज यह स्तंब वास्तुकला का